So hey guys welcome back to my another video. मैं पल्लवी पल्लवी के रिएक्शन में आप लोग का स्वागत है। Thank you so much इतने पॉजिटिव कमेंट करने के लिए, इतना सपोर्ट करने के लिए। आप लोग को अच्छा लगता है मेरा ब्लॉग, जिसके लिए दिल से धन्यवाद। तो यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ अंशु को लेके काफ़ी sapna को सवाल थे, यहाँ तक lakhan को भी लेके sapna के ऊपर मैं सबके ऊपर बात करने वाली हूँ पॉइंट टू पॉइंट। तो पहले मैं बात कर लेती हूँ sapna, पहले एक बात और बोलने वाली हूँ कि अंशु के कपड़े तक किसी ने नोटिस करके कुछ जज किया, ये भी बात करूँगी। तो पहले मैं lakhan की बात कर लेती हूँ। आपको पता है कि lakhan की इधर sapna गई थी, lakhan लेके गए थे अच्छा फील करवाने के लिए। अगर हमारा कुछ मन दुखी रहता है तो बहुत अच्छे ऐसे लोग रहते दुनिया में कि हमें अच्छा फील करवाने के लिए कुछ हंसी मजाक करते हैं या कुछ कहीं लेके जाते हैं, तो उसमें से एक lakhan है। lakhan के इधर गई थी sapna, जहाँ पे sapna the rott पे अपना एक ब्लॉग डालती है जिसपे काफ़ी कमेंट आता है sapna को लेके कि अब इसका माइग्रेन चला गया, सर दर्द अब कहाँ चला गया, lakhan अब sapna का यूज़ करके कंटेंट पे कंटेंट लाएगा, ब्लॉग बनाएगा sapna के नाम पे, अब sapna आज़ाद हो गई। sapna को तो यही सब चाहिए था, घूमना टहलना मौज मस्ती, अब sapna को सब चीज़ें मिल रहा है। अब sapna जब घर जाएगी तो वापस से रो रो के ब्लॉग बनाएगी, अपने सास ससुर को गाली देगी, ऐसे करके कमेंट थी। वो कमेंट आए दिन मैं देखती हूँ sapna के ब्लॉग पे आता है उसी आईडी से, और यहाँ तक अंशु के भी आईडी पे कमेंट आता है। अंशु के आईडी पे तो एक कमेंट के बाद उस पर कम से कम पचासों कमेंट आया था, हेट कमेंट। होता है ना कि अगर एक लोग हेट कमेंट कर दिए तो बहुत लोग ऐसे रहते हैं अपने मन का भड़ास निकालने के लिए उस पर बारी बारी कमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो sapna को बहुत हेट कमेंट आया था उस पर कि, और वो शायद मैडम <laughs> sapna का ब्लॉग पूरा नहीं दे-, देखती, स्किप करके देखती होंगी, क्योंकि sapna जब lakhan किधर गई थी तो अपने भाई से बोलते नजर आई थी कि मुझे नींद नहीं आ रहा है। लगभग एक से दो टाइमिंग sapna दिखाई थी, उसमें उनके भाई ने पूछा कि आपको नींद क्यों नहीं आ रहा, तो जिसमें sapna ने बोला भी था कि भाई मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है और माइग्रेन एक ऐसी चीज़ है, मुझे माइग्रेन है, ऐसी चीज़ है, हमें इतना सा भी टेंशन, इतना सा भी कुछ भी प्रॉब्लम होता है, क्या होता है थोड़ा बीपी लो होता है जिसकी वजह से सर में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तो sapna को देखो काफ़ी टेंशन है। जहाँ मैं बात करने वाली हूँ कि उनके ससुर को भी देखो, मुझे नहीं लगता कि प्रॉपर्टी से कुछ लालच है, क्योंकि उस दिन वीडियो कॉल पे जो बात हुआ था उसमें एक बार भी sapna के ससुर ऐसा कुछ नहीं बोले थे कि मैं तुमको प्रॉपर्टी नहीं दूंगा। वो बोले थे मेरे जीते जी ये प्रॉपर्टी मेरा रहेगा, बाद में तुम ही लोग का है, बच्चियों का ही, ऐसा नहीं बोले कि नहीं मैं नहीं दूँ। शायद sapna के घर में आग लगाने वालों की वजह से ये नौबत आए, मुझे ऐसा लगता है। सास ससुर कभी गलत नहीं हो, होते, क्योंकि अगर गलत रहते तो दूसरे बेटे से शादी नहीं करें करते, कोई भी नहीं करता। हो जाता है ना सिचुएशन, दोनों बेटे चले गए तो कहीं ना कहीं मन में शक आ जाता है कि शायद sapna में कुछ कमी हो। देखो मैं एक रियलिटी बता रही हूँ, बहुत लोग को शायद बुरा लगेगा, रियलिटी बता रही हूँ, ऐसे मन में आ जाता है तो इंसान को थोड़ा थोड़ा हेट आने लगता है। यहाँ पे देखा जाए तो अंशु का सबसे बड़ा लॉस हुआ है, मेरे हिसाब से अंशु का भी बहुत बड़ा लॉस हुआ इस वजह से कि अंशु अपने फूफा के घर रहती थी, बहुत दिनों से रहती थी, बचपन से रहती थी, उसका समझ लो तो बहुत साल उधर गुजर गया और बेचारी को अचानक से इस झगड़े लड़ाई की वजह से जाना पड़ा, तो सोचो उसको कितना बड़ा लॉस हुआ। तो यहाँ पे अंशु जब अपने जाती है घर पे तो बहुत लोग का था कि sapna और अंशु का बात नहीं हो रहा था, बहुत लोग बोल रहे हैं अंशु नाम नहीं ले रही थी। अंशु ने कल के ब्लॉग में बोला भी था, कल के परसों के ब्लॉग में बोला भी था कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है भाभी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रही। कोई भी अगर अच्छा इंसान रहेगा ना तो यही सोचेगा चलो वो अच्छा इंसान अपने ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा था। यहाँ पे अंशु ये बोलते नजर आई कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है भाभी अपने ज़िंदगी में आगे बढ़ रही हैं और ऐसे ही भाभी खुश रहें। लेकिन यहाँ पे एक सवाल काफ़ी दिन से सबका उठ रहा है कि अंशु और sapna की बातें नहीं हो रही थी, जिसमें आप बहुत लोग बेवकूफ़ होते हैं। यार सिंपल सी बात है, हर चीज़ यूट्यूब पे नहीं कोई दिखाएगा। sapna ने एक अपने ससुर का रिकॉर्डिंग सबको दिखाया था जिसमें उन्होंने गाड़ी लिया था, तो जिसमें साफ sapna ने बोला था कि लैपटॉप पे जब मैं काम करती हूँ तो अंशु को सारी डिटेल में भेजती जाती हूँ जो फेक चैनल है। तो बात होती है तभी ना लिंक भेजती है sapna, लेकिन सबको रहता है कि नहीं हर चीज़ ब्लॉग में दिखाना चाहिए और ज़रूरी नहीं कि हर कोई हर चीज़ ब्लॉग में दिखाए। तो यहाँ पे sapna ने आज अंशु से बात की और sapna ने ये बोला कि देखो कितने हेट कमेंट करने वाले रहते हैं कि कोई किसी को जज कर लेता है, मैं थोड़ा सा क्या घूम ली टहल ली। और यहाँ तक sapna को कमेंट आ रहा था कि डॉलर कमा के अब होगी शॉपिंग, अब होगा मौज, अब होगा मस्ती, ऐसे ऐसे कमेंट करके sapna को आ रहा था। sapna को शायद वो सब कमेंट sapna पड़ी होगी, बहुत ज़्यादा हर्ट हुई होगी, इसलिए sapna ने आज एक ब्लॉग डाला जिसमें sapna ने कहा कि मैं थोड़ा घूम टहल ली, क्या उसकी वजह से सबको प्रॉब्लम होने लगा, सबको दिक्कत हो रहा है। तो देखो किसी का कोई सोच नहीं बदल सकता। मान लो आपको इतने पॉजिटिव कमेंट आते, इतने पॉजिटिव, मेरा एक मानना है आपको 10 20 50 हेट कमेंट भी आ रहा है तो आपको घबराना नहीं चाहिए, नहीं चाहिए और ध्यान भी नहीं, क्योंकि देखो दुनिया में हर कोई हर किसी को प्यार नहीं कर सकता, चाहे मैं हूँ चाहे कोई भी हो। तो आप उस अगर हेट कमेंट को लेके इतना बात करेंगे तो शायद आप पब्लिक को भी बुरा लगेगा कि देखो हम लोग तो इतना प्यार करते हैं मगर इनको हेट कमेंट की पड़े। तो sapna ने anshu से आज बात किया, जिसमें sapna anshu से बात की तो sapna को देखो कितना टेंशन है। और sapna को, sapna बोलती नजर आई anshu को कि अकेले मत घुमा करो बाहर, इतना सुनसान जगह था। और आजकल आप लोग जानते ही हैं कि लड़कियां सेफ नहीं है भाई, मेरे हिसाब से तो अकेले सुनसान जगह पे नहीं जाना चाहिए। तो sapna बोलती नजर आई anshu को कि अकेले मत जाया करो। और वहीं पे चैनल की बात भी थी anshu को लेके कि अं-, sapna ने सब हड़प लिया, ले लिया। तो sapna ने ये भी बोला the rott उसके हस्बैंड का था। तो देखो हस्बैंड की चीज़ पे तो भाई पत्नी का ही हक रहता है, किसी का भी हस्बैंड का। तो वो बोली जो रो-, the rott जो शॉर्ट था वो snappy girl anshu को दे दी, जो रॉट था मेन चैनल वो sapna के पास है और snappy girl तो उसका था ही। तो यहाँ पे anshu से जब वीडियो कॉल पे बात हो रहा था तो anshu ने एक बात बोला कि मैं स्कूल गई थी, कोई पुराना स्कूल था कि उसका जिसमें एडमिशन हुआ था, तो anshu स्कूल गई थी जीन्स और टॉप पहन के, तो जिस पे वहाँ के टीचर लोग ऐसा रिएक्ट किए जैसे anshu ने कोई एक क्राइम कर दिया। तो पहली बात, जो बहुत गांवटी एरिया रहता है, बहुत गांवटी एरिया रहता है, अगर कुछ पहन के निकलो ना तो लगता है भाई कोई कार्टून आ गया है। <laughs> मेरे हिसाब से ऐसा लगता है कि अजब तरीके से मैं ही गांव में जब जाती हूँ, अगर स्लीवलेस टॉप पहन ली या कुछ शॉर्ट पहन ली तो ऐसा लगेगा ना भाई ये कुछ कार्टून बन गई है। और मेरी मम्मी ऐसे बोलेंगी भाई तू फुल कपड़ा पहन के रहो, फुल कर कपड़ा पहन के गांव वाले क्या बोलेंगे। तो यार जो गांव वाले, घर वालों से ज़्यादा ना ये गांव वालों का ही टेंशन रहता है कि गांव वाले क्या बोलेंगे। ए, इस बार तो ऐसा हुआ था कि मेरी मम्मी सारा उठा के मेरा कपड़ा रख दी थी, बोली भाई सूट ही तक तुम पहनो, बाकी कुछ मत पहनो, क्योंकि देखो ससुराल में तो सूट ही पहन सकते हैं, ससुराल के बाद जो हम कपड़े लेके गांव में जाते हैं तो सोचते हैं अपने मन का पहनेंगे। सासू माँ तो अलाउड की है, लेकिन सासू माँ तो अलाउड की है, लेकिन जो मेरी मम्मी रियल मम्मी है वो सोचती मेरी कप-, लड़की जो है ना सूट ही पहने, बाकी और कुछ भी ना पहने। तो वही हाल anshu के स्कूल का है कि anshu को स्कूल में, तो फिर anshu की टीचर ने पूछा भाई आपका, अ, कुर्ती विर्ती कहाँ है, तो बोली भाई मेरा ड्रेस सिला नहीं हुआ है। तो जब टीचर लोग की ऐसी मानसिकता है कि वो सोचती हैं लड़कियां बस सूट में ही आए, लेकिन होता है कहीं कहीं का अलग-अलग रहन सहन, उसका भी भाई पालन करना चाहिए। मैं नहीं बोल सकती कि टीचर गलत है, मेरा यही मोटिव रहता है बिना दिल दुखाए किसी का रिएक्शन दे दो, बाकी जिसका जो समझ में आता है अपने हिसाब से रिएक्शन देता है, लेकिन किसी को हेट कमेंट नहीं करना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर।